Hello friends, welcome my YouTube channel. मैं संपत सिंह। हम आए हैं फिर से एक नया वीडियो लेकर, वो है हमारी राजस्थानी शब्दावली। तो राजस्थानी शब्दावली से जुड़ा हुआ हमने एक वीडियो बनाया है पहले से, तो वो भी आप देख लेना, वो आपको आई बटन में मिल जाएगा। जो हम बात कर रहे थे राजस्थानी शब्दावली की, तो इसके अंदर हमने जो पहला जो वीडियो बनाया है राजस्थानी शब्दावली, उसको राजस्थानी ग्रामीण शब्दावली भी कह सकते हो आप, या राजस्थानी शब्दावली कह सकते हो, जिसको दो भागों में बांटा जाता है। एक तो जो घरेलू उपकरण एवं जो साधन होते हैं उनके राजस्थानी नाम या जो ग्रामीण आंचल में क्या नाम प्रचलित है, और दूसरा कृषि उपकरण और जो उनके साधन होते हैं उनके ग्रामीण क्षेत्रों में या राजस्थानी भाषा में उसको क्या कहा जाता है और उसको हिंदी में क्या कहा जाता है। तो ये REET में आपके हिंदी जो सिलेबस है उसमें जुड़ा है राजस्थानी शब्दों के हिंदी रूप। तो राजस्थानी शब्द और उसके हिंदी अर्थ क्या निकलते हैं। तो घरेलू उपकरण और साधन का तो वीडियो बनाकर हमने चढ़ा दिया है, तो वो आपको आई बटन मिल जाएगा, देख लेना। अभी आज बात करेंगे हम किसका, कृषि उपकरण एवं साधन के हिंदी और राजस्थानी नाम क्या है। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ से शुरुआत होती है हमारी राजस्थानी शब्दों के हिंदी रूप। तो पहला है हमारा जूडो। जूडो किसे कहते हैं? जूडो हल खींचते समय ऊंट की पीठ पीछे बांधने का साधन होता है जूडो। तो हल को जब खेतों को जोता जाता है तो हल पहले के टाइम में पशुओं से, कहने का मतलब खेतों को जोता जाता था, आजकल तो ट्रैक्टर से हो रहा है काम। तो हल को खींचना, खींचने के लिए क्या होता था कि हल को खींचते समय ऊंट की पीठ के पीछे एक बांधने का एक साधन होता था हल को और ऊंट को अटैच करने के लिए, जिसे क्या कहा जाता था, जूडो। जूडो यानी जोड़ने वाला। नेक्स्ट है कुश। कुश का मतलब है हल में नीचे की तरफ लगने वाला लोहे का नुकीला औजार। तो हल ताकि वो मिट्टी को चीर सके, मिट्टी में वो नीचे बैठ सके, मिट्टी को वो उथल पुथल कर सके, इसलिए हल के जो नीचे का भाग है वहाँ एक नीचे लोहे का एक नुकीला औजार फंसा दिया जाता था और उस पर जब ऊपर से मनुष्य द्वारा जोर डाला जाता था तो वो धरती को चीर कर अंदर बैठ जाता था, उसको कहते थे कुश। अगला है दावना। दावना तो आप सभी जानते होंगे, ऊंट को चरने के लिए छोड़ते समय पैरों में बांधने वाली रस्सी। तो ऊंट की कोई ज़रूरत नहीं है, या गाय भैंस बकरी सभी के दावना दिया जा सकता है। तो उनके आगे के पैरों में या पीछे के पैरों में या आगे के एक आगे का एक पीछे का पैर को एक रस्सी द्वारा बांध दिया जाता है, तो उसका जो है वो इधर उधर ज़्यादा दौड़ेंगे नहीं, तो वो आ, आसानी से चर लेंगे, तो उसको कहते हैं दावना।
नेक्स्ट आता है हमारा जोत। जोत का मतलब है ऊँट या बैल के कंधों पर कसने वाला चमड़े का पट्टा, उसको कहते हैं जोत। तो खेतों को जोतने के लिए एक उसको हल और जो भी बैल या ऊँट है उसका अटैचमेंट करने के लिए उनके कंधों पर एक कसने वाला चमड़े का पट्टा बांधा जाता था, उसको जोत कहते थे। नेक्स्ट है भूण। भूण आप सभी जानते होंगे, जो कुएँ हो, कुएँ हैं, कुएँ आपने देखे होंगे, कुएँ, पुराने कुएँ पर आपने भूण लगा हुआ देखा होगा लकड़ी का। तो ये लकड़ी या लोहे का चरका नुमा यानी चक्री नुमा होता है, गोल गोल गिरनी टाइप, गिरनी जो आपने देखी होगी। तो चक्रा, चरका नुमा उपकरण है जिससे क्या होता है, पानी खींचा जाता था। तो अभी तो कम ही मिलते हैं देखने के लिए, पहले जब पानी ऊपर होता था, भूजल स्तर ऊपर था, तो लाव के जो भी कोई चड़स वगैरह बांध कर इस चक्री द्वारा उसको मतलब भूण द्वारा उसको नीचे उतारा जाता था और वो पानी बाहर खींचा जाता था, तो उसको भूण कहते हैं। नेक्स्ट है गुणी। गुणी का मतलब है लाव या चड़स खींचने हेतु बैलों के चलने का ढालनुमा स्थान। तो कुएं से पानी खींचा जाता था भूण, गुणी, लाव, चड़स के माध्यम से, तो नीचे की ढलान बना दी जाती थी ताकि बैल उसको आसानी से खींच सके, तो उसको गुणी कहा जाता था। लाव, लाव क्या है, अभी हम बात कर रहे थे, भूण पर चढ़ा कर पानी खींचने का बड़ा मोटा रस्सा होता था, क्योंकि चड़स में पैंसठ लीटर पानी आता है और उसको मनुष्य द्वारा तो खींचना थोड़ा मुश्किल था, इसलिए उसको किन से जोड़ दिया जाता था, बैलों से जोड़ दिया जाता था। तो अब मोटा रस्सा चाहिए, अन्यथा वो टूट जाएगा इतने वजन से। तो भूण पर चढ़ा कर एक पानी खींचने का बड़ा मोटा जो रस्सा था उसी को लाव कहते हैं। नेक्स्ट आती है चड़स। अब चड़स क्या है, लाव द्वारा कुएं से पानी निकालने का चमड़े का बड़ा पात्र होता है, चमड़े से बनाया जाता था। बड़े से पात, बड़ा पात्र चमड़े को आप, आपस में अटैच करके उसको बना दिया जाता था ताकि उसमें पानी भरकर बाहर आ जाए। लगभग पैंसठ लीटर इसमें पानी भरा जा सकता है। अगला है ढियाना। ढियाना क्या है, ढियाना जो है ऊंट की पाल, सॉरी कुएं की पाल, जहां चड़स से पानी उड़ेला जाता है। तो जो अभी हम जो चड़स के माध्यम से, लाव के माध्यम से, भून के माध्यम से, बैलों के द्वारा जो पानी खींचकर बाहर ला रहे हैं, तो उनको उड़ेलने के लिए जगह तो चाहिए। तो कुएं की पाल जहां चढ़ से पानी उड़ेला जाता था, एक बाहर एक कुंड सा बना होता था, एक मतलब ढलवा, तो वहाँ वो चड़स खाली कर दिया जाता था, उसको ढियाना कहा जाता था। ढेकलू जो ढेकुली है वो भी आपके इसी से जुड़ी हुई एक वर्ड है, ये भी ध्यान रखना। अगला है हकाई। हकाई क्या है, फसल काटने के बाद खेत में हल चलाकर बीज बोने के योग्य बनाने की प्रक्रिया है। तो फसल काटने के बाद खेत में हल चलाकर बीज बोने के योग्य बनाने की प्रक्रिया क्या है, हकाई है।
अगला है हमारा खटालिया या पलाना। तो खटालिया भी इसको कह सकते हैं, खटालिया या खटालिया या पलाना। ये क्या है? लड्डा, लड्डा यानी लकड़ी की गाड़ी को लड्डा कहते हैं, को खींचते समय ऊंट पर कसने का साधन होता है कि हल को जोड़ेंगे तो अलग औजार चाहिए और ऊंट या जो बैल है या जो पाडा है उसको गाड़ी से जोड़ने के लिए अलग उपकरण चाहिए। तो यहाँ जो है जो गाड़ी है या लड्डा है उसको बैलों में और जो भैंसा है उसमें तो आसानी से उसको जोड़ा जा सकता है, लेकिन ऊँट ऊंचा होता है तो ऊँट के ऊपर क्या है, गाड़ी को जोड़ने के लिए उस पर खटालिया या पलाना डाला जाता है और फिर उसके साथ उसको गाड़ी अटैच की जाती है, यानी लड्डा अटैच किया जाता है। तो ये ऊँट पर कसने का एक साधन है। अगला है तंगड़ पटिया। तंगड़ और पटिया ऊँट को हल में जोतते समय कसने वाली साज सज्जा। तो हल को जोतने के लिए भी तंगड़ पटिया डाले जाते थे ऊँट पर, तो ऊँट को हल में जोतते समय कसने वाली साज सज्जा, तो वो तंगड़ पटिया हुआ करते थे। अगला है खस्सी। खस्सी आप जानते होंगे, फसल को खोदने एवं खरपतवार जो अनावश्यक घास है उनको काटने के लिए एक साधन होता है, उसको खस्सी कहा जाता है। जेली या जेली, जेली भी आप जानते होंगे, लकड़ी का एक सींगदार उपकरण होता है, दो सींगी, चार सींगी, छह सींगी, आठ सींगी, इस प्रकार उनको बोला जाता है। अगला है दंताबी या दंताली। तो दंताबी बोल दो चाहे दंताली बोल दो, ये क्या लकड़ी का दांतेदार उपकरण होता है, यानी जिस प्रकार हमारा कंघा होता है ना बाल संवारने के लिए, उसी प्रकार होता है दांतेदार, जिससे क्या है क्यारी बनाई जाती थी। पहले पानी है वो आपके फुहारा विधि नहीं थी, तो बड़ी बड़ी क्यारियाँ बनाकर उनमें जो है फसल उगाई जाती थी। तो वो क्यारियाँ के ऊपर जो है वो पाल सी बनाने के लिए दंताली का उपयोग किया जाता था। अगला है गोपिया। तो गोपिया क्या है, जानवरों को डराने के लिए पत्थर आदि फेंकने का उपकरण, इसको गोपिया भी कहते हैं। गोपिया, गोपिया भी कह सकते हो या गोपिया भी कह सकते हो। तो ये क्या है, एक चमड़े का बना हुआ सा होता है जिस पर दो लंबी लंबी धागे बंधे होते हैं और आगे एक चमड़े का पार्ट सा होता है, उसमें पत्थर डाल के ऐसे गोल घुमाकर उसको एक सिरे से छोड़ेंगे तो पत्थर काफ़ी दूर जाके गिरेगा, तो वहाँ से क्या है वो जानवर भाग जाएगा उसकी आवाज़ से। तो जानवरों को डराने के लिए पत्थर आदि फेंकने का साधन क्या है, गोप्या या गोपिया। एक होती है गोफण, कंफ्यूज मत होना इनमें। गोफण क्या है, फसल को नुकसान पहुंचाने वाले पक्षियों को भगाने के लिए इस अस्त्र द्वारा लंबी दूरी तक पत्थर फेंक कर पक्षियों को उड़ाया जाता है। तो वही गोफिया वाली सिस्टम यह है गोफण में। तो यहाँ भी एक चमड़े का पट्टा होता है, उसमें पत्थर डालेंगे, गोल घुमाएंगे और एक सिरे को छोड़ेंगे तो वो पत्थर दूर जाके गिरेगा, जिसमें पक्षी है उड़ जाएंगे तो वो फसल को नुकसान नहीं करेंगे।
नेक्स्ट जो नेक्स्ट है हमारा वो है ओरना। ओरना क्या है? हल, हल पर बीज डालने का साधन, कसने का उपकरण। यानी हल के ऊपर एक मतलब त्रिभुजाकार एक संरचना होती है जिसमें बीज डाले जाते हैं ताकि वो ज़मीन में एक पाइप द्वारा ज़मीन में जा सके, उसको ओरना कहते हैं। तो हल पर बीज डालने का साधन है। अगला है बादी। ये बादी मनुष्य में होने वाली बादी नहीं है, ये दूसरी बादी है। चमड़े की रस्सीनुमा पतली पट्टी होती है, चमड़े को काट कर मतलब रस्सी के रूप में उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है, जो गाय भैंस बकरी को बांधने के लिए काम आता है। तो चमड़े की रस्सीनुमा पट्टी को बादी कहते हैं। अगला है निनाण। तो फसल से खरपतवार को हटाना ही क्या है? निनाण। सूढ़, फसल बोने से पहले भूमि से खरपतवार या झाड़ी आदि को हटाना। तो जो भी छोटी मोटी झाड़ियाँ होती है, खरपतवार होती है, उनको हटाया जाता है, उसे सूढ़ अलसोट कहा जाता है। अगला है पांत्या। पांत्या फसल को पानी पिलाते समय किसान द्वारा हाथ में रखा जाने वाला डंडा पांत्या कहलाता है। अगला है गोपालिया। तो गोपालिया क्या है? बाजरे की फसल काटने का उपकरण है गोपालिया। अगला है पाला। पाला क्या होता है? झाड़ी के जो पत्ते होते हैं ना, झाड़ी, बेर वाली झाड़ी, जिन्हें बकरी आदि को खिलाया जाता है, तो झाड़ी को काट लिया जाता है और उन पत्तों को सुखाकर लूंग की तरह काम में लिया जाता है, इसको ही पाला कहा जाता है। छोटी छोटी झाड़ियाँ होती है, उनको काट कर सुखाकर उनकी पत्तियाँ को ही पाला कहा जाता है, तो बकरियाँ खाती है। रेवड़, रेवड़ आप जानते होंगे पशुओं का झुंड होता है। रेवड़ आपने जो है भेड़ का सुना होगा, भेड़ यानी ललडिया का रेवड़ सुना होगा। गोरमा, गांव के निकट की भूमि को गोरमा कहते हैं। अगला है उज्जैनी। उज्जैनी का मतलब है वर्षा के अभाव में इंद्र को प्रसन्न करने के लिए की जाने वाली दावत क्या है? उज्जैनी। अगला है चरणोत। चरणोत क्या होता है? मवेशियों के चारागाह हेतु छोड़ी गई गांव की सामूहिक भूमि जिस पर राजा का नियंत्रण न होकर स्थानीय स्वामित्व का नियंत्रण होता है। तो चरणोत का मतलब गाय भैंस बकरी की चरने की जगह होती है जो राजा का उस पर स्वामित्व नहीं होता, उसको चरणोत कहते हैं। अगला है दासी को पत्नी के रूप में स्वीकार करने के बाद उसे पासवान, पड़दायत या खवासन कहा जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला है आड़ आड़तिया। आड़तिया दलाल को कहते हैं। दोबड़िया। दोबड़िया वे व्यक्ति जो कारवा या काफिले को लूटते हैं उनको धाबड़िया कहते हैं, धाबड़िया। अगला है कुर्जा। रजवाड़ी गीत है जिसमें जो विरहिणी है नारी अपने प्रियतम को घर आने का संदेश देती है, जो कुर्जा एक गीत है। अगला पटेलिया।
और बिछियो और लालर ये राजस्थानी लोकगीत है। पटेलिया, बिछियो और लालर क्या है? राजस्थानी लोकगीत है। तो इसमें आपको पूछा जा सकता है कि कौन सा है या कौन सा नहीं है, ऐसे मिलान करने को दिया जा सकता है। अगला है बालद। बालद का मतलब होता है बिंजारों का वह समूह जिसकी पीठ पर माल लाद कर बिक्री हेतु ले जाया जाता है। तो बंजारे क्या है? जो गद्दे या जो घोड़े जो है उनकी पीठ पर सामान लाद कर बेचने के लिए ले जाते हैं, उनको बालद कहते हैं। तंग, मोरखा, गोरबंद व पिलान ये सब ऊँट के सजावट की वस्तुएं हैं। काकड़, डांग, रुद्ध और रखत वनों के संरक्षण से संबंधित ये वर्ड है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है सारे। नेक्स्ट है नाडी, खड़ीन, टोबा या तालाब, ये राजस्थान की परंपरागत जल संरक्षण की विधियां हैं। नाड़ी, खड़ीन, टोबा और टाबा और तालाब। अगला है बलैया और लोरी। तो ये क्या राजस्थान में बच्चों के अपने विशेष गीत है। तो बच्चों को सुलाने के लिए बलैया या लोरी गाई जाती है, तब बच्चे सो जाते हैं। मटक, बिछायत, चू, सराई राजस्थान में स्थानीय करों के नाम है। कर जो लगाए जाते हैं तो वो उनके नाम है मटक, बिछायत, चू, सरकाई। तो ये राजस्थान में स्थानीय करों के नाम है। जागा, जागा का मतलब है वंशावलियों का पीढ़ी दर पीढ़ी लेखन करने वाला जो वर्ग है उसी को ही जागा कहा जाता है। महाजन, इस वर्ग के लोगों को गांव की अर्थव्यवस्था की रीढ़ माना जाता है। अगला है जोहड़। जोहड़ क्या होता है? वर्षा जल भंडार टैंक होता है, उसको जोहड़ कहा जाता है। पालरा पानी, ये तो आप जानते होंगे कि ग्रामीण आंचल में राजस्थानी जो है पानी की जो है हमेशा ही कमी बनी रहती है, तो वर्षा जल को है वो घर में बने हुए जो टाँके होते हैं उनमें उनको वर्ष भर के लिए संग्रहित किया जाता है, उसको ही पालरा पानी कहते हैं और फिर उनको पीने के लिए काम में लिया जाता है। धाई या धाबाई, राज परिवार के बच्चों को दूध पिलाने वाली जो औरत होती है उनको धाई कहते हैं और उसके पति को दाबाई कहते हैं। बोझी, बोझी आप जानते होंगे खेचड़ी का जो खेचड़ी का छोटा रूप है, बाल रूप है, उसी को ही बोझी कहा जाता है। खड़ा या खका, तो खड़ा तो आप जानते होंगे, खड़ा फसल को निकालने का स्थान कि एक जो ढूंगर दिया जाता है, जैसे मान लो बाजरे का या चने का, और उसको निकालने के लिए वहाँ थ्रेसर लगाया जाता है, उसको खड़ा कहते हैं। अगला है खारिया। खारिया जो है उसको चने के पत्तों का चारा को खारिया कहते हैं, यानी चनों का जो पूस है उसका एक विशेष नाम है खारिया।
अगला है सट्टी या सीटी भी कह सकते हो इसको, या सीटो भी कह सकते हो। ये बाजरे की बाली होती है। दांगी, गेहूं या जौ की बाली दांगी होती है, या दंगी भी आप इसको कह सकते हो, दंगी, और उसको आप सीटी या सीटो भी कह सकते हो, इसको दंगी कह सकते हो। कड़बी, बाजरे की फसल के जो तने होते हैं उनको कड़बी कहते हैं। यानी ऊपर से जब सीटी काट ली जाती है तो नीचे जो डंठल बचता है उसी को ही कड़बी कहा जाता है। नीरनी, नीरनी या नीरनी ये मूंग व मोट का चारा होता है। तो यहाँ जैसे खारिया चने के पत्तों को कहते हैं, पाला जो आपकी बेल है या झाड़ी के पत्तों को कहते हैं, लूंग जैसे खेजड़ी के पत्तों को कहते हैं। इसी प्रकार नीरनी है वो मूंग व मोट के जो चारा होता है उसी को नीरनी कहते हैं। चकमक सोयता, किसान द्वारा आग जलाने का प्राचीन पत्थर व लोहे के उपकरण को क्या कहते हैं? चकमक सोयता कहते हैं। पटवास, जूती हुई भूमि को समतल करने हेतु उपयोग में लिया गया लकड़ी का फंटा क्या कहलाता है? पटवास। तो भूमि को समतल बनाने के लिए पटवास उस पर फेरा जाता है। चावर, खेतों में जुताई के बाद भूमि को समतल करने के लिए फेरा जाने वाला मोटा फाट पाटा। तो यहाँ क्या है, फंटा थोड़ा सा है वो लकड़ी का होता है, पतला होता है, और चावर है वो थोड़ा सा और ज़्यादा भारी हो जाता है, मोटा हो जाता है। सेम ही काम है दोनों के। बीड़ा, पशुओं के लिए चरने हेतु खाली छोड़ी गई जमीन, तो उसको आप बीहड़ भी कहते हो और क्या कहते हो उनको आप अड़ाव भी कहते हो। तो पशुओं के लिए चरने हेतु खाली छोड़ी गई जमीन को ही बीड़ा कहते हैं। मेड़, खेतों को अलग अलग करने वाली छोटी छोटी दीवारें होती हैं उनको मेड़ कहते हैं। खाई जो कहते हैं ना, खाई मेड़। लावणी, फसल के पकने के बाद की जाने वाली कटाई लावणी है। फसल पक गई, अब उसको हम दांतली से काट रहे हैं, वही लावणी है। पाणत, तो पाणत आपने सुना होगा, पाणत करती का पगलिया घसका, वही है ये। फसल को पानी देने की प्रक्रिया है पाणत। धोरो, क्यारियां तक पानी भेजने के लिए बनाई गई नली। तो जैसे मान लो लेफ्ट एंड राइट साइड में जो है वो क्यारियां बनी है, तो बीच में एक दोरा बना दिया जाता है, तो उसको ही उसमें से पानी जाएगा। तो जो पहले लेफ्ट वाली क्यारियों का पानी खोल देंगे, फिर राइट वाले का खोल देंगे, उसी को दोरा कहते हैं। जैसे मान लो ये ये दोरा है और ये साइड में इधर क्या है, ऐसे क्यारियाँ बनी हुई है लेफ्ट एंड राइट साइड में। अब इधर से इसमें से पानी आएगा ऐसे पीछे से, तो इसको खोल देंगे तो ये पानी से बढ़ जाएगी, तो इसको बंद कर देंगे। फिर इसको खोल देंगे तो ये पानी से बढ़ जाएंगे, तो इसको बंद कर देंगे। तो ये बीच वाला जो रास्ता है जिसमें पानी बह रहा है और इन क्यारियों में दिया जा रहा है, वही क्या है, दोरा है।
अगेती, यह तो सुना होगा आपने, अगर फसल को आप जल्दी बो देते हो, जल्दी बोई गई खेती को ही अगेती कहते हैं। और फचेती, लेट हो जाते हो आप अगर बोने में, तो लेट बोई जाने वाली या उगाई जाने वाली खेती को ही फचेती कहते हैं। उदय उदयी, दीमक लगने को कहते हैं उदयी। कातरा या कातरो, ये क्या है, एक लट होती है आपके काले काले रंग की, उस पर छोटे छोटे रोम होते हैं और ये क्या है, फसल को कतर कतर के खा जाता है, छोटी फसल को, नवोदित पादपों को खा जाता है, तो ये फसली रोग है एक तरह का। खसरा, भूमि का क्षेत्र ही खसरा है। डगला, फसल उत्पादन सुखाने हेतु, डगला है फसल उत्पादन सुखाने हेतु। और अगला है बिजुका या टाऊ या बिदगण, बिजुका टाऊ या बिदगण, इसको क्या है, खेत के बीच में बनाई गई मानव आकृति है जिसमें जानवर इसे डर के भाग जाते हैं तो फसल को नुकसान नहीं होता है। और एक इससे जुड़ा ये वर्ड आता है अड़वो, खेत में फसल की सुरक्षार्थ खड़ा किया गया पुतला है ये, तो दोनों सेम से ही होते हैं, एक पुतला सा बना दिया जाता है तो उसमें क्या है, जानवर डर जाते हैं कि मनुष्य ही खड़ा है। ओरण, देव स्थान के आसपास की गोचर भूमि जहाँ लकड़ी काटना वर्जित होता है उसको ओरण कहा जाता है। तो जो देवी देवताओं के आसपास कुछ जगह होती है वहाँ लकड़ी काटना वर्जित है, लेकिन गाय भैंस बकरी वहाँ चराई जा सकती है, तो उसको ओरण कहा जाता है। और अगला है मिसल। मिसल क्या होता है, राज दरबार में पंक्तिबद्ध बैठने की परंपरा है। तो राज दरबार में पंक्तिबद्ध बैठने की परंपरा को क्या कहा जाता है, मिसल। चेजारा, ये तो जानते होंगे आप, जो मकान बनाने के लिए चुनाई करने का जो कार्य करने वाले होते हैं उनको चेजारा कहते हैं। बटेवड़ा, उपले या कंडे संग्रहित हेतु काम में, में आता है। उपले थेपड़े छाने जो होते हैं ना कंडे, उनके संग्रहित हेतु काम में आता है बटेवड़ा। चील गाड़ी, ये तो आपकी हवाई जहाज है ही। और अगला है लास्ट एंड फाइनल हमारा, वो है खाजरू। तो बलि का जो बकरा होता है, जो आपके घर से ले जाते हैं ना बकरियां बकरे, उन्हीं को खाजरू कहा जाता है। जो बलि का बकरा होता है जिसको हम।